हेलो स्टूडेंट, आप सभी का एक बार से फिर से स्वागत है मेरे channel GK with RD sir. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं महाजनपद के बारे में। महाजनपद आपको पता है जी, मैंने उत्तर वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल, आपको पहले मैंने ऋग्वैदिक काल पढ़ाया, उसके बाद मैंने उत्तर वैदिक काल पढ़ाया। उत्तर वैदिक काल में बहुत सारी बुराइयां आ जाती हैं, स्त्री की दुर्दशा कम हो, इसमें स्त्री की दुर्दशा होती है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है और तरह तरह के यज्ञ आ जाते हैं, लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। उसके बाद तरह तरह के यज्ञ होने के कारण लोगों में काफ़ी तरह के मतभेद हैं और वो अपने कल्चर को आसान करने के लिए यहाँ पे नए दो धर्म बनते हैं, जिसको हम बोलते हैं बुद्ध धर्म और जैनिज़्म। ठीक है जी, तो ये धर्म के बारे में हम नेक्स्ट में पढ़ेंगे। बट अब आपको पता है जो ये क-, जो शहरों में सारे ये जितने भी कबीले के जीवन को छोड़कर शहरों में आ चुके हैं, इनके पास फूड भी है, इनके पास अपने अपने राज्यों के पास सैनिक भी हैं और इनके पास अपने अपने, अ, क-, फोर्ट किले भी बना रखे हैं। तो ये सारे अलग अलग राज्य हैं। तो कुल मिला के इस टाइम के ऊपर छठवीं बीसी, छठवीं शताब्दी के अंदर कुल मिला के हमारे पास सोलह जनपद आते हैं, बड़े बड़े शहर आते हैं जिनको जनपदा बोला जाता है। ये सोलह जनपद आपस में लड़ते हैं, आपस में भिड़ते हैं। तो इन जनपद में से सबसे बड़ा जनपद जो होगा वो होगा जी मगध जनपद, जो बाद में एक राजा बनेगा। इसी से फिर हमारा ही जो हिस्ट्री है वो आगे कंटिन्यू चलेगी। अब सोलह जनपद में कौन कौन से क्या कारण थे वो हम देख लेते हैं। जो आपको क्वेश्चन आएगा जनपद से वो आपको पहले आएगा कि सोलह जनपद है टोटल, इसका जिक्र हमें कहाँ मिलता है। ठीक है जी, इनसे हमें कैसे पता लगा कि उत्तर वैदिक काल के बाद ही जनपद आए थे। तो एक तो हम ये देखने वाले हैं। दूसरे नंबर पे इसकी राजधानियाँ, सोलह जा राजे थे तो सोलह राज्यों के जनपद थे तो उनकी अपनी अपनी राजधानियाँ थी। ठीक है जी, तो मगध जो जनपद था वो कैसे आगे आ गया, कारण क्या था। ठीक है जी, इनकी राजधानियाँ। तो इसमें आपको ये होगा कि साउथ इंडिया में कौन सा जनपद था, मरुस्थल में कौन सा जनपद था, इसी तरह से सबसे छोटा जनपद कौन सा था, सबसे पहला जनपद कौन सा था, इंडिया से बाहर वाला जनपद कौन सा था, पाकिस्तान के अंदर जनपद कौन सा था। इन सभी क्वेश्चनों के जवाब आपको इसी वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। अब जो स्टूडेंट इस चैनल के ऊपर नए आए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फर्दर इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे तो इसी तरह से आप लाइक अपने इस वीडियो पे बने रहें और इसी तरह से अपनी स्टडी को कंटिन्यू करें। आइए जी हम अपने वीडियो को देखते हैं। बुद्ध धर्म के बारे में। बुद्ध धर्म के जो बुद्ध के जन्म, आपको पता है छठवीं शताब्दी में बुद्ध का जन्म होता है। इससे पूर्व बुद्ध के जन्म से पहले सोलह जनपद में सारा पूरा वर्ल्ड था, जो पूरा इंडिया व जो आर्य थे सोलह जनपद में बढ़ चुके थे। सोलह जनपद बड़े बड़े शहर थे, बड़े बड़े फोर्ट बने हुए थे। सोलह जनपद में जिसकी जानकारी हमें बुद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय से मिलती है। अंगुत्तर निकाय नाम और एक महाभारत है, इनसे हमें इसके बारे में पता लगता है कि जो ये सोलह जनपद थे ये बने थे। और उसके बाद में ये जनपद कौन कौन से थे। पहला था अंग, सबसे छोटा जनपद।
लिख लो जिसको अंग था। उसके बाद मगध, सबसे शक्तिशाली जनपद मगध था। अब जो अंग था इसकी राजधानी थी चंपा, ठीक है जी। और ये कौन से एरिया में था? जो आपको पता है झारखंड वाला एरिया इस टाइम पे आप देख रहे हो, तो ये वहाँ पे था। मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ, देखिए जी, ये अंग, अंग साम्राज्य है, यहाँ पे बिहार राज्य है, तो ये वाला एरिया जो है ये अंग का था। अब बिहार के अंदर था पूरा मगध साम्राज्य है। नेपाल थोड़ा सा बिहार के ऊपर में, नेपाल के ऊपर वाले एरिया में, सिक्किम वाले एरिया में यहाँ पे था वजी, और उसके साथ में थे मल्ल, मल्ल के साथ में थे कोशला, कोशला के साथ में थे वत्स्य, उसके बाद यहाँ पे था कांसी, कांसी, ठीक है जी। उसके बाद जो वत्स्य थे उसके नीचे था चेदी जनपद। उसके बाद जो मध्य प्रदेश में जो था, मध्य भारत में जो वो था अवंती, जिसकी राजधानी उज्जैन थी। उसके बाद साउथ इंडिया में था असाका, ये था साउथ इंडिया वाला। उसके बाद दिल्ली यमुना वाले एरिया में जहाँ पे मेरठ है आज, वहाँ पे था सूरसेन। और जहाँ पे आज पंचाला, पंचाला कहाँ पे थे? आपको उत्तराखंड वाले एरिया में पंचाला मिलेंगे, ठीक है जी। जहाँ पे आज कुरुक्षेत्र एरिया, जहाँ पे था कुरु, कुरु जनपद, और जहाँ पे राजस्थान वाला एरिया है वहाँ पे था मत्स्य जनपद। और दो जनपद जो बहुत ज़्यादा पेपरों में पूछे जाते हैं वो थे गंधार। गंधार आपको पता है श्रेणी है, पाकिस्तान के अंदर पहाड़ियों का नाम है। वहाँ पे जो जनपद थे गंधार शैली के बारे में, मंदिरों की एक शैली होती है गंधार, ठीक है जी। तो कल्चर है ये पूरा, तो इसी के बारे में हम पढ़ते हैं जहाँ पे तक्षशिला यूनिवर्सिटी बनाई गई थी। तो ये जो गंधार शैली थी, यहाँ पे गंधार नाम का एक जनपद था। इसके साथ में एक और था कंबोजा, कंबोजा जनपद भी था जो इंडिया से बाहर था। I hope कि आपको ये सारे जनपद आपको समझ आ गए होंगे। इस तरह से ये सारे 16 जनपद के बारे में आपको सुनने को मिलेगा। अब हम इसकी ये, ये मैंने आपको ज्योग्राफी पे कर, ये आपको मैंने मैप के अंदर बता दिया। अब इसकी राजधानियाँ पढ़ लेते हैं। अब देखिए जी, जो अंग था इसकी राजधानी थी चंपा और ये बिहार वाले एरिया में था। मगध जो था ये भी इसकी राजधानी दो थी, एक तो थी गिरी, गिरिब्रज और उसके बाद राग राजगृह बनेगी, उसके बाद पाटलिपुत्र बनेगी, पाटलिपुत्र के बाद वैशाली बनेगी। चार राजधानियां बनेगी मगध की, ठीक है जी। तो इसमें ये पटना वाला है, जो गया वाला एरिया है वहाँ पे था। उसके बाद कांशी, कांशी जो एरिया था इसमें आज वाराणसी है, जहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अपनी चुनाव सीट से लड़ते हैं। तो वाराणसी वाला जो आसपास का एरिया उत्तर प्रदेश में था ये जनपद। उसके बाद वत्स्य, वत्स्य जिसको कौशाम्बी बोलते हैं, जिसका नानका परिवार था जो बुद्ध धर्म का, तो वहाँ पे था इलाहाबाद में, इलाहाबाद के आसपास वाला एरिया। वजी, वजी जनपद जो इस तरह से था, ये आठ, इसमें आठ राजे थे। इसको हराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। इसको डिटेल में अगर पढ़ना हो ना तो मैं आपको ये वीडियो में बाद में एक डिटेल वाली वीडियो बाद में डिस्कस करूंगा। जस्ट यहाँ पे आपको जितना मैंने बताना है कि इस जनपद को हराने के लिए बहुत सारे कहते हैं ना युद्ध करने पड़े थे और इसको हराना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। एक वजी जनपद एक ऐसा जनपद था, ठीक है जी। ये इस आठ राज्यों में डिवाइड था जी, तो ये याद रखना आपको। और इस वजी की अलग अलग राजधानियाँ थी, वैशाली थी, विदेह थी, मिथिला थी, क्योंकि इसमें आठ राजे थे जिसमें तीन चार आपको दे रखी हैं। उसके बाद कौशल, कौशल की श्रावस्ती, श्रावस्ती एक कौशल थी।
तो आपको पता होगा कि जहाँ से महात्मा बुद्ध थे, कौशल से, ठीक है जी, वहाँ पे इसके, वहाँ पे अवंती, अवंती क्या था जी, मध्य भारत में, मध्य प्रदेश के अंदर मालवा वाले एरिया के अंदर जहाँ पे मालवा का पठार है, उज्जैन और महिष्मती इसकी राजधानी थी। मल्ल जहाँ पे बाद में डेथ होती है किनकी जी, जो हमारे बुद्ध धर्म के जो मेन है बुद्ध, महात्मा बुद्ध जी, उनकी डेथ होती है मल्ल, मल्ल में, वहाँ पे कुशावती में इनकी डेथ होगी। तो ये देवरिया उत्तर प्रदेश में है जी। उसके बाद हम पंचाल के बारे में बात करते हैं। इसकी पंचाल जो सबसे बड़ा जनपद, अगर आपको पूछ ले सबसे इन सभी में से सबसे बड़ा कौन सा था, सबसे छोटा मैंने अंग बताया है, सबसे बड़ा पंचाल था। तो पंचाल की इसकी अहिचित्र, क्योंकि ये दो भागों में डिवाइड था, उत्तर साइड वाला और दक्षिण साइड, इसकी दो राजधानियां थी, अहिचित्र और कंपिल्य। कंपिल्य के बारे में आपने जरूर याद रखना है। चेदी, चेदी जनपद, इसको शक्ति, शक्तिमती भी बोलते हैं, शक्ति, शक्ति, शक्तिपुर भी बोलते हैं, काफ़ी इसकी नाम है। तो इसे इसकी राजधानी आपने याद रखनी। इसमें जैसे आज बुंदेलखंड वाला एरिया जो मध्य प्रदेश, अगर आप उत्तर प्रदेश से मध्य प्रदेश की तरफ जाओगे तो वहाँ पे, वहाँ पे आपको ये आपको देखने को मिलेगा। कुरु जनपद जहाँ पे इंद्रप्रस्थ इसकी राजधानी, आज जैसे दिल्ली के अंदर आप देखते हो इंद्रप्रस्थ भी है, तो इंद्रप्रस्थ जहाँ पे आधुनिक दिल्ली, मेरठ और हरियाणा वाला एरिया है, इसको कुरु जनपद बोलते थे, ठीक है जी। मत्स्य जिसको बोलते हैं, जो आपका राजस्थान के अंदर जयपुर के नज़दीक था, इसको विराटनगर के नाम से जाना जाता था। कंबोजा, कंबोजा की राजधानी थी हाटक। सबसे पहले कंबोजा के बारे में, कंबोज के लोग थे जो सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे और सूझवान थे, जहाँ पे ये व्यापार करते थे, ठीक है जी। ये चाणक्य की बुक में लिखा हुआ है, ठीक है जी। उसके बाद और जो शूरसेन थे, शूरसेन कौन से थे, शूरसेन कम जो आपको जनपद आपने सुना होगा, ये मथुरा वाले एरिया में था। और अश्मक, अश्मक कौन सा था, अश्मक आपको गोदावरी के नदी में, गोदावरी नदी के जो आपका नासिक की तरफ है, जो महाराष्ट्र की तरफ साउथ इंडिया के अंदर जो जनपद था, उसको हम अश्मका बोलते थे। इसकी रो दो राजधानियाँ, एक पोटली थी और एक पाटन थी, ठीक है जी। गंधार जिसकी राजधानी तक्षशिला थी, ये रावलपिंडी रा-, पेशावर के पाकिस्तान वाले एरिया में था। तो I hope कि आपको ये भी समझ आ गया होगा। तो इसमें क्या थी, अब आपको मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। मगध जन-, जनपद था, ये एक एक्चुअली नदी के किनारे पे था और ये इस तरह से इसकी जो राजधानी थी ना, वो पांच पहाड़ियों से घिरी हुई थी, इसके अंदर थी और ये इसके आसपास सारे जंगल थे। उसके बाद सबसे ज़्यादा इनके पास लोहे की खदानें सबसे ज़्यादा थी और इनमें वेल क्वालिफाइड कहते हैं ना, बहुत सारे सूझवान राजे पैदा हुए थे, एक से बढ़कर एक राजा पैदा हुआ। इसी तरह से इस जो राजे, एक तो राजा इनका मेन कारण था, दूसरे नंबर पे जितनी नदियां होती हैं वो सारी इसी एरिया से होके जाती थी, तो इनमें सभी नदियों के ऊपर इस, इस जनपद का अधिकार था। और लोहे, लोहे की खोज से सबसे ज़्यादा खदानें इसी जनपद के पास थीं। इसके साथ अंग में भी सबसे ज़्यादा जन खदानें थी लोहे की, बट ये इनके पास राजे अच्छे नहीं हुए, जिसके कारण जिसके कारण और फूड फूड के लिए जो इनके पास ज़मीन थी, क्योंकि ये बिहार वाले एरिया में था तो इसके पास फूड एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा हुआ करता था, तो फूड की स्टेबिलिटी थी, नहरों की स्टेबिलिटी थी। उसके बाद इनके पास पैसे भी बहुत ज़्यादा थे, सेना सेना सबसे ज़्यादा थी, इसके पास सबसे बड़ी ताकत थी, सबसे ज़्यादा बड़े इसके पास हाथी थे। जो इसके बाद और अच्छे जो राजा हुए थे, जिसके कारण ये जनपद ने सभी जनपद को बड़ी कॉन्स्पिरेंसी के कारण सभी जनपद को बड़े बहुत महान तरीकों से इन्होंने जीते हैं, लड़ाइयाँ की हैं। तो इसके बारे में हम देखेंगे, जब मगध के बारे में पढ़ेंगे तो हम इसके बारे में आपको डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है जी, I hope कि आपको समझ आ गया होगा। तो आगे हम जैनिज्म के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि अब ये सारे जितने भी जनपद हैं ये क्या करेंगे जी, उत्तर वैदिक काल के धर्मों को छोड़कर कोई जैनिज्म को, इसके जितने भी राजे हैं मगध के ऊपर जितने अब राजे बैठते हैं वो सारे अलग अलग धर्मों को मानते हैं। कोई शैवनिज्म को मानेगा, कोई वैष्णविज्म को मानेगा, तो कोई किसी आ, कोई जैनिज्म को मान रहा है, कोई बुद्धिज़्म को मान रहा है, कोई किस तरह से प्रमोट करेगा, तो उसके बारे में भी हम जानेंगे। तो दोनों धर्मों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो ये आपका जनपद महाजनपद पीरियड है वो आपका ख़त्म हो गया यहाँ पे। Thank you. इसी तरह से आप बने रहें अपनी वीडियो पर, और अपने जो भी आपको अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को। Thank you for watching.